मेरा तबेर शयद ठीक नहीं है एक मेने से इसका ये मतलब नहीं है कि बुबागरा को मालूम नहीं है तुरुपरा में क्या चल रहा है एक पूरा साज़िश है थांसा को तोरने के लिए एक पूरा साज़िश है कि दौफा को पाटके दौफा को कमजोर करके वही जगा में ले जये जो 70 साल से हो रहा है बहुत लोग बड़ता है तीक खुल सब्सक्राविज को तोरने के लिए प्रू के लिए को एगरू के लिए को देवर्मा के लिए को जमातिया के लिए कोई रूपीनी के लिए कोई उच्चोय के लिए फाइट कर रहा है कोई नहीं सोच रहा है कि अगर हम लोग ने अलग-अलग होकर हमने फाइट किया तो हम लोग को कुछ नहीं मिलेगा कौन चाहता है कि तीप्रासा लोग डिवाइड हो वोई लोग जो तीप्रासा को 70 साल से नीचे रखने के कोशिश कर रहा है ये लोग दढ़ते हैं कि हम लोग अगर एक हो गए तो हमको ग्रीट तीप्रालान या तीप्रालान मिल जाएगा लेकिन इसके लिए मैं उनको ब्लेम नहीं करता हूँ मैं अपने बहुत मेंबर्स को ब्लेम करता हूँ जो कभी भी बड़ा पिक्चर नहीं देखता है कभी भी नहीं देखता है कि अगर हम एक साल एक रहे तो हमें क्या मिड़ेगा लालच के लिए पोस्ट के लिए कर्मेंट का कॉंट्रैक्ट के लिए दलाली के लिए आप तिप्रासा दौफा को डिवाइट करने के लिए थोड़ा सा पैसा लेकर थोड़ा सा कॉंट्रैक्ट लेकर आप हम लोगों कमजूर कर रहे हैं बोबागरा एक महने से बिमार है। इसका ये मतलब नहीं है कि बोबागरा नहीं जानता है सोचली मीडिया में क्या हो रहा है, कौन लीडर लोग किन से बात कर रहा है। मुझे सागैं और मैं पूरा जिन्दगी बिमार रहने वाला नहीं हूत salah मेहने के बाद मैं वापस जमीन में निकलूंगा और ये सब जो अपने आपको नेता बोलते हैं दौफा का लीडर बोलते हैं तीपरासा को तोड़ कर हमें अपने ही जगे में गुलाम बना कर रखना चाहते हैं उनको मैं टॉलरेट नहीं करने वाला हूं अभी भी समय है आप एक साल सिर्फ एक साल तीपरासा बनके बने रहिए ना कि अलग अलग कम्यूरिटी एक साल अगर आप तीपरासा बन गए तो आपको सब कुछ मिलेगा अगर आप एक साल भी एक संग नहीं रहे तो हमारा कोई अधिकार्मी रहेगा सतर साल के बाद भी कि अपने ही हां में हम लोग second class नागरिक बनके रहें बुबागरा वापस treatment के बाद लोट रहा है और बुबागरा कभी भी अपने की प्रसा को नीचे होने नहीं देगा थांसा सिर्व एक शब नहीं है थांसा एक सोच है और यह सोच को गर हमको एक संग रखना है तो एक साल के लिए अपने बारे मत सोचो अपने next generation के बारे सोचो